दोस्तों मैं Courage the Cowardly Dog show यानी कि Sherdil Cartoon show बनाने वालों से ये पूछना चाहता हूं कि आखिर उन्होंने कौन सा भांग पीकर इस कार्टून को बनाया था। अब बेशक बचपन में ये मेरा फेवरेट कार्टून था और मुझे इसे देखकर बहुत हंसी भी आती थी, लेकिन जब आज मैं इसे वापस से देखता हूं तो मुझे केवल बुरे सपने ही आते हैं। अब आखिर कौन से डिजाइनर्स ने इन अजीब तरह के भूतों को बनाया था यार। खैर मॉन्स्टर्स कोई भी हो, Sherdil हमेशा अपनी म्यूरियल और उसके पति यूस्टेस को बचाने में सफल हो जाता था। अब चलिए इस शो के कुछ बेहद ही डरावने मॉन्स्टर्स को एक बार फिर से देखते हैं। नंबर वन, गद्दे में छुपा हुआ भूत। दोस्तों म्यूरियल को अचानक से एक फोन कॉल आता है जिसमें सामने से एक आदमी बोलता है कि अगर तुम्हें अपनी जिंदगी बदलनी है तो तुरंत हमारे यहाँ से इस नरम और कंफर्टेबल गद्दे को खरीदिए।
आप अपनी लाइफ बदलना चाहती हैं सदा के लिए?
और क्या, मैं तो कब से तैयार बैठी हूँ।
अब म्यूरियल उसकी चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाती है और उस गद्दे को ऑर्डर कर देती है। अब दोस्तों अगले ही सीन में दो चूहे जैसे दिखने वाले मॉन्स्टर्स एक गुफा से गद्दे को निकालते हैं और अपने यमराज के रथ में बिठाकर उसे डिलीवरी करने निकल पड़ते हैं। Sherdil द्वारा हजार बार मना करने के बाद भी म्यूरियल उस गद्दे पर सो जाती है और तुरंत ही उसकी बॉडी को एक डीमन जकड़ लेता है। अब इसके बाद जो होता है ना वो देखना बहुत ही मुश्किल है। म्यूरियल की पूरी बॉडी चेंज हो जाती है और उसके बालों का रंग लाल हो जाता है और उसकी आवाज, जिसे मैं आज तक नहीं भूल पाया हूं, वो भी पूरी तरह बदल जाती है।
अच्छा होता अगर मिल जाती मुझे एक कप चाय।
अब मुझे पूरा यकीन है कि इस कहानी का इंस्पिरेशन सीधा नाइनटीन सेवेंटी थ्री में रिलीज हुई मूवी एग्जॉर्सिस्ट से लिया गया था। म्यूरियल अपना सर घुमाने लगती है, फिर उसका सर निकलकर बाहर गिर जाता है। अब मैं पूछना चाहता हूं शो के क्रिएटर से कि उन्हें ये पता था ना कि ये इस शो को जो है बच्चे देखने वाले। एपिसोड के अंत में वो डीमन यूस्टेस को जकड़ लेता है और हमारा Sherdil उसे पैक करके गद्दे का ऑर्डर रिटर्न कर देता है। Number two, brain alien. दोस्तों अपने टेलीस्कोप की मदद से Sherdil एक एस्टेरॉयड को क्रैश होते हुए देखता है। अब उसे तुरंत पता चलता है कि कुछ गड़बड़ होने वाली है। कुछ ही देर बाद उनके दरवाजे पर कोई आता है। इस इंसान या एलियन ने कोट से अपने शरीर को ढक रखा था और केवल उसकी आंखें ही हमें दिखाई दे रही थी। अब वो अपने अजीब से आवाज में उनका फोन इस्तेमाल करने के लिए मांगता है।
गाड़ी खराब, फोन। हाँ।
अब देखो हम सबको पता है कि म्यूरियल कितनी अच्छी है, वो प्यार से उसे अंदर बिठाकर चाय भी पिलाती है। Sherdil का शक यकीन में बदल जाता है जब वो एलियन उसे एक रूम में लॉक कर देता है और अपने लंबे टेंटेकल्स की मदद से म्यूरियल की सारी अच्छाइयां एक टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल देता है। अब Sherdil तुरंत उस कमरे को तोड़कर बाहर भागता है ताकि उस एलियन से म्यूरियल की अच्छाइयों को वापस ले सके। स्पेसशिप में घुसने के बाद हम उस एलियन का असली रूप देखते हैं। उसकी कोई बॉडी नहीं है बल्कि वो पूरी तरह से ब्रेन से बना हुआ है और उससे भी खतरनाक यह है कि वो अपने से ज्यादा बड़े एक ब्रेन के लिए काम कर रहा था। अब ये बड़ा ब्रेन लोगों की अच्छाइयों को खाकर जिंदा रहता है। ये बात सच है कि मुझे उस वक्त ये पता नहीं था कि एक ब्रेन कैसा दिखता है, इसीलिए ये एपिसोड भी मुझे फनी ही लगा था। लेकिन देखो आज वापस देखने पर पता नहीं क्यों मुझे ऑलमोस्ट उल्टी आने लगती है। अब Sherdil प्यार से इस एलियन को एक बॉम्ब गिफ्ट कर देता है और म्यूरियल की अच्छाइयों को एक बार फिर उसके अंदर डाल देता है। Number three, pig chef. दोस्तों यूस्टेस और Courage अपनी गाड़ी में बैठकर कुछ खाने के लिए बाहर निकलते हैं। वे लोग एक रेस्टोरेंट के सामने रुक जाते हैं जहां सस्ते हैमबर्गर्स मिल रहे होते हैं। बस देखो फर्क इतना होता है कि उस रेस्टोरेंट का शेफ खुद एक सुअर होता है। अब मुझे नहीं पता कि आपको पता है या नहीं, पर हैमबर्गर में सुअर का ही मीट इस्तेमाल किया जाता है। अब Sherdil उसे देखते ही समझ जाता है कि इस रेस्टोरेंट में कुछ तो गड़बड़ है और एक आदमी होटल में आता है और अपनी चीजों को टेबल पर छोड़कर बाथरूम में चला जाता है। Sherdil उसे बाथरूम में जाते हुए देखता है, लेकिन वो आदमी फिर वापस बाहर नहीं आता। वहीं होटल का मालिक यानी कि वो सुअर उस आदमी का सामान को उठाकर अपने पास रख लेता है। अब इसके बाद वो सुअर यूस्टेस और Sherdil को उनका हैमबर्गर देता है, लेकिन Sherdil देखता है कि बर्गर के अंदर उसी आदमी का चेहरा बना हुआ है जो अभी अभी बाथरूम में गया था। Sherdil इतना डर जाता है कि वो यूस्टेस को छोड़कर बाहर भाग जाता है। लेकिन एपिसोड के अंत में असली ट्विस्ट आता है जब हमें यह पता चलता है कि वो सुअर असल में इंसान का मीट बना ही नहीं रहा था और Sherdil तो बस एक गलत फहमी का शिकार हो गया था। नौ सच बताऊं तो ये बहुत से थ्रिलर मूवीज में दिखाए गए ट्विस्ट से बहुत ज्यादा अच्छा ट्विस्ट था। Number four, turtle monster. दोस्तों इस एपिसोड की शुरुआत होती है एक जादूगर the amazing Mondo से। इस जादूगर के पास रहस्यमयी ब्लू कलर का पाउडर होता है जिससे वो अपने मैजिक ट्रिक्स को परफॉर्म करता है। अब देखो खुश होकर Sherdil भी उसका मैजिक शो एंजॉय करने लगता है, लेकिन उसके कुछ ट्रिक्स देखकर वो बेहद ही परेशान हो जाता है। एक ट्रिक में वो यूस्टेस को टीवी के अंदर डाल देता है, वहीं अगले ही मैजिक में वो म्यूरियल के दोनों आंखों को बाहर निकाल देता है। अब मुझे नहीं लगता कि मैंने म्यूरियल का इससे डरावना रूप देखा होगा। Sherdil मोंडो से बार बार रिक्वेस्ट करता है कि वो म्यूरियल को ठीक कर दे, लेकिन मोंडो उसकी एक नहीं सुनता। Sherdil उसे पीछे से खींचता है और अचानक उसका ह्यूमन स्किन बाहर निकल जाता है। अब हमारे सामने आ जाता है टर्टल जैसा दिखने वाला भद्दा सा मॉन्स्टर। वो Sherdil से कहता है कि उसे म्यूरियल पसंद आ गई है और अब वो उसे भी अपनी तरह बना के उससे शादी कर लेगा। अब म्यूरियल धीरे धीरे उस मॉन्स्टर में तब्दील होने लगती है। Sherdil मैजिक का इस्तेमाल करके म्यूरियल को बार बार ठीक करने की कोशिश में लग जाता है। अब अंत में वो उसी जादूगर का जादुई पाउडर लेकर म्यूरियल को ठीक कर देता है और मोंडो को रैबिट बना देता है। नंबर फाइव, पत्थर लौटा दो।
पत्थर लौटा दो।
नहीं।
लौटा दो वरना मेरा श्राप लगेगा।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
दोस्तों हम सब ये बात मानेंगे कि पत्थर लौटा दो वाला ये एपिसोड सीरीज का सबसे डरावना एपिसोड था। एपिसोड की शुरुआत होती है दो बिल्ली जैसी दिखने वाले चोरों से जो म्यूजियम से कुछ चुरा कर भाग रहे होते हैं। उनके पीछे पुलिस पड़ी होती है, इसलिए वो अपनी कीमती चीज को सही सलामत रखने के लिए उसे Sherdil के घर के पास गाड़ देते हैं। अब जमीन में खोदने के बाद Sherdil को चोरों द्वारा चुराया गया वो प्राचीन पत्थर मिलता है। ये पत्थर खुद इजिप्ट के किंग रामेसेस का था और इसकी वैल्यू एक मिलियन डॉलर से भी ज्यादा की थी। अब इस पत्थर को बेशकीमती समझकर यूस्टेस तुरंत उसे चुरा लेता है। अब उस रात खुद रामेसेस का भूत वहां पर आता है और यूस्टेस को वार्न करता है कि अगर तुमने पत्थर नहीं लौटाया तो मेरे तीन श्राप तुम्हें लगेंगे। लेकिन यूस्टास उसे मना करके अंदर चला जाता है। अब इस भूत का सी जी आई एनिमेशन और बैकग्राउंड शो का सबसे मेमोरेबल मोमेंट्स में से एक है।
पत्थर लौटा दो वरना मेरा श्राप लगेगा।
अब पहले श्राप में Sherdil के घर के अंदर बारिश होने लगती है, वहीं दूसरे श्राप में बहुत ही तेज म्यूजिक बजने लगती है। Sherdil किसी तरह म्यूरियल और यूस्टेस को तीन श्रापों से बचा लेता है, लेकिन सबसे आखिरी श्राप में किंग रामेसेस कीड़ों की फौज उन पर छोड़ देता है जो अपने रास्ते में आने वाले हर एक चीज को खा जाती है। अब Sherdil यूस्टेस की जिद से तंग आ जाता है और उससे पत्थर छीनने लगता है। अंत में जब वो कीड़े पूरे घर को खा रहे होते हैं तो यूस्टेस फाइनली उस पत्थर को खिड़की से बाहर फेंक देता है। किंग रामेसेस का श्राप तुरंत रुक जाता है, लेकिन अब यूस्टेस तो यूस्टेस है, वो फिर बाहर जाकर उस पत्थर को लेने की कोशिश करता है और उस भूत से कहता है कि तुमने अपने सारे श्राप इस्तेमाल कर लिए हैं। लेकिन किंग रामेसेस तुरंत अपना आखिरी श्राप इस्तेमाल करके यूस्टेस को मजा चखा देता है। वहीं दूसरी तरफ घर के अंदर म्यूरियल और Sherdil ऐसे बैठे होते हैं जैसे उनका घर बिल्कुल सही सलामत हो। अब देखो ये बात तो मानना पड़ेगा कि अगर आर्टिस्ट को फ्रीडम दी जाए तो वो लोग कुछ बेहद ही पॉपुलर कैरेक्टर्स को बना सकते हैं। Sherdil टीवी शो का एनिमेशन अपने वक्त के हिसाब से काफी ज्यादा एडवांस था और ये आज भी मेरे फेवरेट शोज में से एक है। और क्या आप भी Sherdil के फैन हो? अगर हाँ तो मुझे नीचे कमेंट में बताओ और वीडियो को लाइक करो। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।